हलो स्टूडेंट क्या पढ़ना है क्या छोड़ना है सफलता के लिए अभ्यारती प्रतिभागी को यह जानना आना चाहिए सब्सक्राइब करें हमारी चैनल कुश्मान डाइस एचस अकैडमी को और नोटिफिकेशन बेल को दबाएं ताकि आपको हमारी सभी अपडेट्स मिल देपिटेशन बेस फर अनुटराइज को लोनियल सल्स ड्यदिए इन्वाइट अप्लिकेशन फर प्रिस्क्राइब फर्मेट फ्रमेट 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 रिजिबल ऑफिस अंत्रल स्टे गोर्मेंट अटनॉमस बोडीज प्स्यू जोडिंग अनलोगिस पोस्ट इन परे यहां पर है सबसेंसिफ पे लेवल इन दो पे मैट्रिक्स और नंबर ओफ पोस्ट तो पढ़ लेते हैं इसको तो जो पहला है वह डिरेक्टर मेन अ मिनिस्ट्रल लेवल ट्वेल और पोस्ट हैं वन डिवाइड अट्टर अब इनिस्टरियल लेवल एलेवन और थर्टी पो जैसिस्टेंट सेक्शन ओफिसर इसमें लेवल 7 है और 130 पोस्ट है जुनियर इंजीनियर शिविल लेवल 6 और 90 पोस्ट है इसके बाद आगे देख लेते हैं जेनल गुडिशन जन चैनल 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 करेड़ शुट अप्लाइट थू काद्रे रोलिंग आथर इस इन पेरेंट चैनल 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 कोईकी यजुटो ओंफिसर लेवल था ओर भाल्स टारिव इन ऊप्लाइब रोलीमें यहिए डाल सेघ्टें लेव्ल चैनल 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 चैनलक प्रपरने लेग लेवल बबार्भ इन लेवल पर्प्रवाग ब Sanskyтовा प्रीपेशन चैनल date application received after last date of receipt shall not be entertained under any circumstances the period of deputation shall be initially of one year extendably और कुछ और information भी है यहां पर तो आप इसको screenshot लेकर detail में बढ़ सकते हैं इसके बाद यहां पर कुछ बायो डेटा फिल करना है कुछ इसी तरीके से आपको print करवाना है और इसी तरीके से ही आपको इसमें फिल गरनी है अपनी information आप देख लें इसको एक बार note down कर लें कि अपनी है और कुछ और है इसमें इने भी note down कर लें यहां पर आपको टेक्लेर करना है है केर फुली गौन थ्रू विकेंसी सर्कुलर अडविटाइसमेंट और वेल अवेल आफ देइन फॉरमेशन फॉर्निश्ट इन दिस करिकूलम वाय विटाए डियूली सपोर्टिट वाय दॉक्युमेंट इन आपको इस पर साइन करना है पोस्ट के बार में लिखना है डिपार्टमेंट के बार में लिखना है अब यह है सेडिफिकेशन बाइद एंप्लॉयर यहां पर उनका नेम आएगा और यहां पर उनका साइन होना चाहिए यहां पॉइंट्स तु भी नोटीट लिखें हुए हैं विजिलेंस clearance will not normally granted for a period of three years after the currency punishment if a minor penalty has been imposed of an officer in case of imposition of major penalty vigilance clearance will not normally be granted for a period of five years after current punishment in terms of D.O.P. and T.O.M. number यहां लिखा हुआ है और date at 12 December 2007 while forwarding the application in respect to the officers who are about to complete their cooling off period shortly the instruction of D.O.P. and T.E.S. as contained O.M. number लिखा हुआ है may be strictly adhered to or the application CV CV not accompanied by supporting certificate documents in the support qualification and experience claimed by candidates would not be processed for determining the eligibility of candidates for the selection or yaha kuch or information hack curricular crucial date for determining the eligibility of applicants will be counted after excluding the first date of publication of government vacancy posts in employee news for vacancy published in employment news of 18 24 18 to 24 January 2014 the crucial date will be counted from 19 January 2014 excluding the first date of publication तो आई होप आपको समझ आ गया होगा और इसमें अगर आपको कोई भी डाउट है या कुछ पूछना चाहते हैं कोई क्वेरी है तो आपको हमारा नंबर प्रोवाइड करा जाएगा हेलप लाइन नंबर आप वहां पर कॉल करके पूछ सकते हैं और हमारी वेबसाइट www.kushmanda.com पर जाकर भी आप अपने study material और test series के बारे में पता कर सकते हैं आप हमारी classes को बुक कर सकते हैं online और thank you वीडियो को देखने के लिए हम आपको next video के साथ जल्दी मिलेंगे तब तक के लिए good bye हमारी test series, study material या special classroom course के लिए visit करें हमारी website kushmanda.com पर यह हमारे help line नंबरों पर भी call करके आप सारी details पता कर सकते हैं so wait for our next video